पायोनेजेटिक्स के अंदर फोटोसेंथिस के टॉपिक को हम देख रहे थे और लास लेक्चर में हमने बात की थी लाइट डिपेंडेंट रियक्शन्स की यानि वो रियक्शन्स जो के रोशनी की मौजूद्गी में होते हैं फोटोसेंथिस में आज हम बात करेंगे फोटोसेंथिस के दूसरे हिस्से की यानि के वो रियक्शन्स जो के रोशनी के मौजूद्गी के बगाएर भी हो जाते हैं जिनको हम कहते हैं लइट इन्डिपेंट रियक्शन्स हमने देखा था कि light reaction के result में हमारे पास दो चीजे बनती है एक ATP बन रहा होता है और इसके लावा NADPH बन रहा होता है और साथ ही साथ water molecule का breakdown होता है जब water molecule तूटता है तो उसके result में oxygen gas जो है वो produce होती है वो फिर atmosphere में चली जाती है तो अब जो है हम उसके second phase के उपर क्योंके आ गए है और second phase था dark reaction यानि के light independent reaction का जिसे हम Kelvin cycle भी कहते हैं अब Kelvin cycle में क्या होगा कि इसके अंदर carbon dioxide जो है वो involved होगी और यह जो NADPH यानि के nicotinamide adenine dinucleotide phosphate बना था और adenosine triphosphate बना था यह दोनों इस्तमाल होंगे और इसके result में क्या बनेगा इसके result में हमारे पास sugar molecule या carbohydrate molecule जो है वो बनेगा Kelvin cycle जो इसको नाम दिया जाता है वो दिया जाता है एक scientist के नाम पे जिनका नाम है Melvin Kelvin जो ले फिर्स ताइम इसकी details को discover किया और basically इसके अंदर हो क्या रहा होता है इसके अंदर carbon fixation होती है यह reaction जो है वो stroma के अंदर हो रहा होता है stroma जो के chloroplast का हिस्सा है ठीक है chloroplast के अंदर stroma के अंदर reaction हो रहा है और हमने कहा कि इस reaction को रोशनी की जरूरत नहीं है अच्छा अब रोशनी जब इस्तमाल नहीं होगी तो यहां पर जो reaction हो रहे होंगे उनको energy कहां से मिलेगी वो energy मिलती है ATP और NADPH से ठीक है अब यह जो ATP molecule और NADPH molecule बना था light reaction में वो अब इस्तमाल होगा dark reaction में या Kelvin cycle के अंदर overall अगर हम reaction की बात करें कि क्या reaction होता है उसे भी हम देख लेते हैं overall reaction अच्छा overall reaction के अंदर हम यह देखेंगे कि कौन-कौन से reactants हैं और उनके react करने से क्या-क्या products बनते हैं ठीक है तो हम देखते हैं कि carbon dioxide जो है वो इसके अंदर involve होता है इसके साथ-साथ six molecules चाहिए हमें NADPH के चीक है और इसके साथ-साथ हमें nine molecules ATP के बीच चाहिए यह सब आपस में react करेंगे और products में हमारे पास क्या बनेगा सबसे पहली चीज़ तो हम जानते हैं काबो हाइडरेट बनेगा ठीक है इसको अगर हम इसके empirical formula से represent कर दें यह काबो हाइडरेट हो गया इसके इलाव हमारे पास यह जो NADPH है यह convert हो जाएगा into NADP में और यह जो हमारे पास ATP है यह convert हो जाएगा into ADP ठीक है तो अगर हम इसको balance करें तो क्या होगा हमारे पास six molecules इसके थे six ही इसके बन जाएगे यहाँ पे और nine हमारे पास यह है ADP अच्छा अब यह ADP बना इसके साथ और क्या बनेगा इसके साथ हमारे पास nine जो है वो organic phosphate बनेगे ठीक है यह आई चोटास हम लिख रहे है इन और्गैनिक स्वरी nine इन और्गैनिक phosphate हैं और इसके इलावा यहाँ पे three molecules हैं वो water के भी बन रहे है तो यह हमने देख लिया overall reaction को जो के Kelvin cycle के अंदर हो रहा है ठीक है इनके मौझूदगी में कुछ reactions हो रहे हैं और उनसे बन किया रहा है यहां पे एक तो by product जो इसका होगा वो क्या है वो है carbohydrate ठीक है एक product basically और इसके by product में हमारे पास क्या क्या चीज़े है एक तो inorganic phosphate है ADP है NADP है और water molecule है water molecule तो यह जो series of reaction है जिसके अंदर हमने कहा कि यह जो reaction है basically catalyze हो रहा है with enzymes और carbon जो है वो fix हो जाता है यहां पे और reduce पे हो जाता है और glucose molecule यहां पे बन जाता है यह जो तमाम series of reaction है इस पूरे के पूरे reaction को हम क्या कहते हैं हम इसे कहते हैं Kelvin cycle और इस Kelvin cycle के basically तीन phases होते हैं यह हम इसको three parts three groups में divide कर सकते हैं और वो three phases क्या है पहला तो है carbon fixation इसके बाद दूसरा है reduction और third phase जो है वो है regeneration of carbon dioxide acceptor और carbon dioxide acceptor क्या है यह है RUBP जिसे हम कहते हैं ribulose by phosphate ठीक है तो यह तीन phases है one by one हम इन phases को देखते जाते हैं कि इनके अंदर क्या क्या चीजे होती है क्या होता है carbon fixation को सबसे पहले हम देख लेते हैं carbon fixation का जो phase है इसके अंदर होता यह है क्या है carbon dioxide molecule जो के inorganic form में होता है वो convert हो जाता है into organic material organic material और basically इस phase में यह होता है कि three molecules जो है molecules carbon dioxide के वो react करते है और overall जब carbon cycle complete होने लगता है तो क्या होता है कि one molecule बनता है carbohydrate का अब इसको step by step देख लेते हैं कि carbon fixation में सबसे पहले क्या होता है सबसे पहले यह होता है कि carbon dioxide जो है वो react करता है एक five carbon sugar के साथ जिसे हम कहते है ribolose by phosphate जिसको हम rubp भी कहते हैं तो carbon dioxide जो है five carbon sugar के साथ react करेगा अब एक carbon जो है वो carbon dioxide के अंदर है और five carbon इसके साथ हैं तो हमारे पस एक product बनता है जो कि six carbon sugar होता है sugar तो हम इसे कहेंगे six carbon compound होता है जिसे six carbon intermediate भी कहते हैं और यह जो reaction हो रहा है यह in the presence of an enzyme enzyme एक enzyme की मौझूदगी में हो रहा है और वो enzyme कहलाता है ribolose by phosphate carboxylase इसको भी हम mention कर देते हैं ribolose by phosphate carboxylase यह enzyme है जिसकी मौझूदगी में यह reaction हो रहा है और six carbon intermediate intermediate हम कह रहे हैं इसलिए क्योंके यह फोरान यह बनते हैं और वो क्या molecules हैं वो कहलाते हैं वो कहलाते हैं 3 phosphoglycerate तो यह जो reaction है basically इसको हम यहां से यहां मोड़ देते हैं और यहां पर क्या हो रहा है यहां पर हो रहा है 3 carbon compound जो कहलाता है 3 phosphoglycerate इस 3 phosphoglycerate को हम phosphoglyceric acid भी कहते हैं यहां पर इसको PGA भी बोला जाता है ठीक है तो हमारे पस क्या बन गया 3 phosphoglycerate बन गया अब यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास शुरू में एक इनोगेनिक carbon carbon dioxide के अंदर वो अब यहां पर आके एक organic molecule में convert हो चुक है ठीक है जो 3 phosphoglycerate है यह basically 3 carbon compound है और यहां पर carbon जो है वो fix हो चुक है अगर हम एक cycle candle cycle को overall देख ले तो यह clear हो जाएगा इस diagram के अंदर अगर आप देखें तो अभी इस diagram के अंदर यहां पर अभी oxide molecule जो है वो ribulose bifosphate जिसे हमने कहाता रोबिस्को भी हम कहते है रोबिस्को के साफ react करेगा और हमारे पास 3 phosphoglycerate बनेगा ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि 3 phosphoglycerate जो है वो बन चुक है और यह first phase जो हमारा carbon fixation का है वो complete हो चुक है इसके बाद हम start करेंगे अपना next phase जो के है reduction reduction का phase जो है वो वहीं से आगे continue हो जाएगा जहां हमने पिछला phase खतम किया है और वहां पर क्या हुआ था हमने देखा है के phosphoglyceric acid जो है वो produce हुआ है तो अब वही phosphoglyceric acid जो है यहां inorganic phosphate ठीक है inorganic phosphate से combine करेगा और हमारे पास एक product बनेगा जो के होगा one three bio phosphoglycerate glycerate यहां इस fraction के अंदर भी आप देख सकते हैं कि यहां पर हमारे पास क्या है यह PGA है यानि कि three phosphoglycerate और यहां पर आप देख सकते हैं कि जो product बना है वो क्या है वो है by phosphoglycerate one three एक first carbon के साथ phosphate है और एक third carbon के साथ phosphate drop है इसलिए हम इसे कहते हैं one three by phosphoglycerate यह तो एक step हो गया reduction का ठीक है इसके बाद हम आते हैं second phase जो के basically reduction reaction है उसके अंदर क्या होता है कि जो हमारे पास one three by phosphoglycerate है इसके अंदर तो electrons एड होते हैं और एक product बनता है जो कहलाता है glyceral aldehyde three phosphate इसको हम mention पिकर देते हैं पहला हमने reaction देखा जो के यह था second reaction जो के इस phase में हो रहा है वो क्या है second reaction है जिसमें हमारे पास one three by phosphoglycerate convert होके glyceral aldehyde three phosphate बना रहा है यह जो glyceral aldehyde three phosphate है basically हमारे पास इसके six molecules बनते हैं ठीक है हम इसको G3P भी कहते हैं ठीक है G3P बनके हमारे पास तो कितने बने G3P six G3P बन गए के जो यहां पर G3P produce हुए है जिसे हम glyceral aldehyde three phosphate कहते हैं इन मेंसे एक ऐसा G3P है जिससे हमारे पास आगे जाके काबोहाइडेट बनते हैं इन फाक्ट G3P ही एक वो काबोहाइडेट है जो के केलविन साइकल का आउटपुट है ठीक है केलविन साइकल के आउटपुट में हमारे पास जो काबोहाइडेट बनता है वो यह एक glyceral aldehyde three phosphate है और इसके बाद यह जो हमने कहा के six molecules बन रहे हैं इन six मेंसे होगा यह के five molecules जो है वो वापस cycle के अंदर से ले जाएंगे और only one सिर्फ एक molecule जा है वो काबोहाइडेट बनाने के या glucose molecule बनाने के या सुक्रोस, starch कोई भी ऐसी चीज़ जो के plant की food होगी वो उसके बनाने में helpful होगा तो हम कहते हैं कि only one molecule leaves the cycle और लीव करने के बाद वो जाता कहा है वो यूज हो जाता है plant से plants को यूज कर लेता है used by plant और किन चीज़ों में हमने कहा के वो उसकी food बनाने के लिए यानि के उस food के अंदे glucose भी हो सकते है सुक्रोस हो सकते है या starch हो सकते है या फिर कोई और form हो सकती है कार्बो हाइडरेट की with recycle recycle का क्या मतलब है कि वो वापिस अपने cycle के अंदर चले जाएंगे यहाँ पे अगर हम इसको figure के अंदर देखें तो यहाँ पे क्या हुआ reduction भी इसको हम देख रहे हैं और हमने कहा कि 3-phosphoglycerate जो है वो पहले convert होता है 1-3-biphosphoglycerate के अंदर और 1-3-biphosphoglycerate जो है मजीद आगे जाके reduce होता है into glyceraldehyde 3-phosphate जीक है अब यह जो glyceraldehyde 3-phosphate है हमने कहा कि हाँ पे 6 molecules बनने हैं और इन 6 में से एक molecules जह वो बाहर आ जाता है और बाकी molecules जो है 5 molecules वो वापे cycle के अंदर चले जाते हैं एक चीज़ यहाँ पे देखने की जो important चीज़ है वो क्या ह है वो यह है कि हमने बात की थी हमारे पास in reactions के अंदर ATP use होगा और NADPH use होगा तो वो कहाँ पे use होगा यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास एक inorganic phosphate आया था ठीक है इसी तरह हमने कहा था कि one three by phosphoglycerate जो है वो reduce हो रहे है means कि इसके अंदर electrons add हो रहे हैं तो electrons कहां से आ रहे ह यहाँ पर यहाँ पर यह जो phosphate आया इन और inorganic phosphate यह कहां से आया है यह आया है ATP से ATP जो है वो convert हो जाता है इंट्व ए डीपी एडियोनिसीन डाय फॉस्फेट यानि कि दो फॉस्फेट रह जाएंगे और एक अकेला फॉस्फेट जो है यहाँ पर अलग हो जाएंगे एडियो का मतलब होता है ना एडियोनिसीन ट्राइफ फॉस्फेट में तीन फॉस्फेट होते हैं तीन में से दो अलग हो जाएंगे और एक फॉस्फेट जो है इन और गैनिक फॉर्म में अलग हो जाएगा और वो कहां होगा वो यहाँ पर आके फिर यूस हो जाएगा इसी तरह से जो हमारे पास molecule है NADPH का ठीक है NADPH जो है यह टूटेगा और हमारे पास बनेगा NADP positive और हमारे पास H जो है वो अलग हो जाएगा बिसीकली इस H के साथ phosphate group पे होगा ठीक है तो अब यहां से जो electron आएगा वो क्या करेगा वो use हो जाएगा इस reaction के अंदर तो six molecules ATP के यहां पे use हो गए और six molecules जो है वो NADPH के यहां पे इस्तामाल हो गए तो यह हमने देख लिया क्या है यह हमने देख लिया reduction को इसके बाद हम आज आते हैं third phase के उपर और third phase क्या था third phase था हमारे पास regeneration of carbon dioxide acceptor और carbon dioxide acceptor था क्या basically हमने कहा था कि ribolose bifosphate जो है वो carbon dioxide acceptor है तो इसकी regeneration होगी हमारे पास इस step में और होगा क्या basically हमने कहा था कि जो पिछले series of reaction है वो जहां पे end होगा next वहीं से start होगा यहां पे हमारे पास glyceral aldehyde 3 phosphate यानि कि G3P produce होए थे ठीक है और कितने molecules six molecules produce होए थे उन में से एक जो है वो convert हो गया into carbohydrate और बाकि जो five molecules है वो हमने कहा था कि वो reaction में वापस आ जाएंगे या recycle हो जाएंगे अब यहां पे हमारे पास यही five molecules हैं G3P के we have five molecules of glyceral aldehyde 3 phosphate और यह five molecules जो हैं वो convert हो जाते हैं into three molecules of five carbon ribulose phosphate तीक है Interred Rup से हम इसको denote करते हैं और यह क्या है basically यहां पे हमारे पास क्या था कि five molecules घोड़े त्री strong molecules हैं अब यहां पे क्या है कि हमारे पास five carbon molecule है सके total कतने molecules थे त्री collar fragment है हमारे पास यह बढ़ कि हमारे पास ribulose phosphate अब यह जो ribulose phosphate है यहां पे एक और reaction होगा जिसे हम कहते हैं कि breakdown of ATP होगा और ATP के तूटने से हमारे पास एक तो ADP बनेगा और inorganic phosphate release होगा और यह वाला inorganic phosphate जो है वो next reaction जो के होगा ribulose phosphate का RUP प्लस इसके साथ हमारे पास यह वाला inorganic phosphate यूज़ हो जाएगा और क्या बनेगा हमारे पास RUBP ribulose by phosphate ठीक है तो 3 molecules बने यूज़ होए हैं हमारे पास 3 molecules बन गए हैं ribulose by phosphate के और यह जो step है से हम क्या कहते हैं फॉसफोरिलेशन जिसमें फॉसफोरिलेशन जिसमें फॉसफोरिलेशन तोटके यहां पे यूज़ होए ठीक है तो यह क्या होगा फॉसफोरिलेशन अब यहां पे आप देख सकते हैं कि ribulose by phosphate बन गया और जब हमने यह सारी reactions शुरू किये थे तो वहां पे भी हमारे पास एक चीज़ थी जिसे हमने कहा था ribulose by phosphate जो के react करता है शुरू में carbon dioxide के साथ तो basically यह एक cycle है जो के continue करता जाता है अगर हम इसको अपने figure के अंदर देखें तो यहां पे आप देख सकते हैं आपको दिखाया गया है कि जब हमारे पास GTPP था या गिस्रेल्टी हर्टी phosphate था वो different series of reaction से गुजर गुजर के हमारे पास ribulose phosphate बनाता है ठीक है और ribulose phosphate से पिर हमारे पास ribulose bifosphate यानि कि ribulose 155 phosphate भी हमें से कहते है ATP से phosphate जब इसके अंदर add हो गया तो यह हमारे पास बन गया है rubisco ठीक है यह जो compound है ने ribulose 155 भाई phosphate इसको हम rubisco भी कहते है rubisco जो है वो फिर अब वापस आके carbon dioxide साथ react कराएगा और फिर यह cycle जो है वो run होता रहेगा यह cycle इसे तरह से continue रहेगा एक और image था में पास बहुत अच्छा जिसे हम इस पूरे cycle को एक दफा revise कर सकेंगे अच्छा तो अब हम इस cycle को देखते जाते हैं हम revise करते जाते हैं शुरू से लेके के अभी तक हमने जो तीन cycle पड़े तीन basic phases पड़े हैं first phase था carbon fixation का और उसमें हमने कहा था कि हमारे पास carbon dioxide जो है atmosphere से enter होती है Kelvin cycle के अंदर और यहां पर हमारे पास rubiscop आया जाता है और rubiscop के साथ जब वो combine कर लेते हैं तो क्या होता है कि एक molecule बनता है जिसे हम कहते है three phosphoglycerate ठीक है एक intermediate सबसे पहले तो एक intermediate बनता है ठीक है वो six carbon compound होता है और यहां पर आपको यह गुल गुल दाएरे दिखाए दे रहे हैं यह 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 क्या है यह carbon है ठीक है और इसके side पर आप देख सकते हैं कि phosphate groups है अच्छा यहां पर क्या हो रहा है कि वो three carbon sugar में three carbon compound में convert हो गए है और यहां पर यह जो गुल गुल दाएरे हैं यह भी carbon है ठीक है और इसके साथ एक phosphate group है इसके बाद क्या होगा कि ATP से मजीद हमें कुछ phosphate in organic form में मिलेगा और वो phosphate यहां पर combine हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं इस chain के एक साथ पर phosphate है next इस वाले product में क्या हो रहा है कि इसके दोनों साथ पर phosphate आपको दिखाए दे रहा है ठीक है three carbon से हैं दरम्यान में और एक साथ पर भी phosphate दूसरे साथ पर भी phosphate तो यह क्या बन गया one three by phosphoglycerate अब यह जो one three by phosphoglycerate है यह मजीद reduce होगा और reduce होके क्या बनेगा glyceral aldehyde three phosphate तो यह क्या पर यह step क्या है यह कहलाता है reduction अब यह जो glyceral aldehyde three phosphate बना है यह कितने बने हमारे पस six molecules बने ठीक है और यह किया है three carbon compound है अब यह जो three carbon compound हमारे पस बना है इसमें से एक जो six basically molecules इसमें से एक molecules जो है वो cycle से बाहर आ जाएगा और यह convert हो जाएगा into carbohydrate या कोई भी ऐसी form जो के plant की requirement है और इसके बाद जो भागी के five molecules हैं वो आप देख सकते हैं कि वो आगे आगे ठीक है तो यह जी जी त्वी पी यहाँ पे बना था glycerol aldehyde 3 phosphate वो आगे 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 five molecules यहाँ पे आगे यहाँ पे आगे फिर मजीद कुछ series of reactions है different तरह की reactions हैं जिनमें होता यह है कि यह जो G3P है यह अपने आपको rearrange करता है into ribulose phosphate ठीक है पहले ribulose phosphate बनता है हमारे पास और ribulose phosphate से मजीद ATP जब ADP में convert होता है तो हमारे पास एक और product बन रहा है जो कि है ribulose phosphate यानि कि दोनों साइक पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि phosphate ड्रूप जो है वो attached है और यह जो ribulose phosphate है वो फिर आगे जाके इसी cycle कोई अंदर continue हो रहता है ठीक है तो यह था हमारे पास overall Kelvin cycle और Kelvin cycle किसी इसका part है हमने कहा था कि यह है dark reaction ठीक है dark reaction वो reaction है जो कि रोशनी के बगएर भी हो जाते है तो यहां आके हमारा photosynthesis का जो एक topic चल रहा था वो end हो जाता है इसको अगर आप इस चोटी सी जो diagram में इसके अंदर आप देख लें हमने अभी तक क्या देखा हमने देखा कि photosynthesis जो है वो दो major steps पे मुश्तमिल है और उसमें क्या है एक light reaction है और कुछ dark reaction है light reaction में हमने देखा था कि oxygen gas produce हुई थी इसके इलावा ATP produce हुई था NADPH produce हुई था और उसके बाद आज के लेक्चर इसके अंदर हमने केलवन साइकल को देखा केलवन साइकल में हमने देखा के ATP और NADPH यूज होते हैं और ADP और NADP positive यह as a product बनते हैं इसके लावा जो major product है वो उसका क्या है वो है carbohydrate यानि sugar और इसमें involved क्या हो रहा है या यूज क्या और यूज हो रहा जी carbon dioxide तो यह हमारा आज का लेक्चर था